अगर आपको भी rajma chawal खाना अच्छा लगता है, पर आपका राजमा एकदम परफेक्ट नहीं बनता तो मैं आज कुछ ट्रिक्स बताऊँगी जिससे आपका राजमा एकदम परफेक्ट बनेगा, एकदम छोले के जैसे सॉफ्ट सॉफ्ट। तो क्या करना होगा, आपको वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहना होगा। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे प्रोत्साहित करता है, मैंने वीडियो अच्छी बनाई। तो अगर जब भी आप राजमा बनाएं ना, आपको इस तरह के राजमा लेने हैं। इस तरह के जो राजमा होते हैं वो काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं और जल्दी पक भी जाते हैं। तो मैंने 250 ग्राम राजमा को 7 से 8 घंटे पानी में भिगो दिया था, तो कुछ इस प्रकार से हो गए थे। मैंने दो आलूओं को जो मीडियम साइज़ के हैं उसे भी छीलकर ले लिया है। अब इसे धोकर अच्छे से कुकर में डाल देंगे। उसके बाद हम डाल देंगे उसमें थोड़ा पानी और स्वादानुसार नमक। नमक के साथ बॉईल करने से नमक अच्छे से राजमा में आलू में अब्जॉर्ब हो जाता है, तो हमारा सब्जी का स्वाद काफ़ी अच्छा लगता है। एक गैस पर कढ़ाई में तेल डालकर अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डाल देना है हमें एक छोटा चम्मच कुटा जीरा, एक साबुत लाल मिर्च, आप लाल मिर्च की क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं। उसके बाद तेज पत्ता और कुछ खड़े गरम मसालों को जैसे दालचीनी, 4 से 5 लौंग और 4 से 5 आपको काली मिर्च ले लेना है, 2 से 3 हरी इलायची भी ले लेना है। उसके बाद एक बड़ा साइज का प्याज छोटे छोटे कट करके डालकर प्याज को गोल्डन ब्राउन करना है। जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन भून रहा है तब तक आप 4 टमाटरों को, 7 से 8 लहसुन की कलियों को और 2 हरी मिर्च और 1.5 इंच अदरक के टुकड़ों को पीस लेंगे। जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसमें इसको डाल देना है। उसके बाद इसमें ऐड करना है 2 छोटे चम्मच धनिया के पाउडर और 1 छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर। अब इसे हम हाई टू मीडियम फ्लेम में अच्छे से भुनेंगे जब तक इसमें से मसालों से तेल अलग ना हो जाए। अभी टमाटर वगैरह का इसमें पानी है तो हम थोड़ी देर हाई फ्लेम में भूनेंगे, उसके बाद फ्लेम को मीडियम करके भूनेंगे। मसालों को जितने अच्छे से हम लोग भूनते हैं ना, स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है, क्योंकि मसाले तो हम वही यूज़ करते हैं जो दूसरे यूज़ करते हैं, पर दूसरों का स्वाद क्यों अच्छा होता है, क्योंकि उन्होंने मसालों को अच्छे से भुना होता है। मसालों को आप अच्छे भून डालने के बाद इस तरह से medium to high flame slow flame करते हुए भुनेंगे ना तो स्वाद अच्छा लगता है। मसालों को ना ज़्यादा भुनना है ना कम। तो इस प्रकार हमारा मसालों से तेल अलग हो गया तो हम डालेंगे मसालों के हिसाब से नमक, क्योंकि हमने राजमा बॉईल करते समय भी नमक डाला था। एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और यहाँ एक बड़ा चम्मच मैंने चना मसाला पाउडर लिया है। क्यों? क्योंकि चना मसाला पाउडर में जो आमचूर होता है जिसके वजह से इसका स्वाद काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आपके पास आमचूर ना हो या चना मसाला पाउडर ना हो तो आप इमली का पल्प भी एक छोटा चम्मच डाल सकते हैं, पर उसे सबसे अंत में डालना है, मसालों को भूनते समय नहीं। तो अब हम फ्लेम को स्लो ही रखे रहेंगे और अब आलूओं को भी कट करके इसमें ऐड कर देंगे, क्योंकि आलू भी थोड़ी देर भुन जाएंगे। और आधा आलू को मैंने इस तरह से क्रश करके डाल दिया है, जिससे हमारी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी बनेगी। इसे स्लो फ्लेम में ही इसे भून लेंगे एक से दो मिनट। उसके बाद हम क्या करेंगे, राजमा को भी ऐड कर देंगे। राजमा को जब डालें तो आपको ध्यान रहे कि राजमा हमारे क्या है ना, अच्छे से पक गए हैं कि नहीं, उसके बाद ही इसमें ऐड करना है, नहीं तो बाद में राजमा हार्ड रह जाते हैं। तो बॉईल करते समय ही राजमा अच्छे से पक गए रहते हैं तो सही रहता है, वरना बाद में अगर हम सोचें कि पानी में बॉईल करके कढ़ाई में डालने के बाद ही बॉईल हो जाएगा, ऐसा नहीं होता, क्योंकि हमने जो आमचूर या टमाटर का खटास डाला है जिसकी वजह से ये पकने में टाइम लगता है और ये थोड़ा हार्ड ही रह जाते हैं। इस तरह हम थोड़ी देर तक बॉइलिंग आने तक, उबाल आने तक इसे पकाएंगे। एक से दो मिनट तक में बॉइलिंग आ जाता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें धनिया को थोड़ा कट करके अच्छे से धनिया के पत्ते को ऐड कर देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। आप चाहें अपने जो खड़े गरम मसालों को डाला है उसे भी आप निकाल लेंगे, क्योंकि मुंह में आने से अच्छे नहीं लगते हैं, तो आप खड़े गरम मसालों को भी निकाल लें। उसके बाद आप इसे प्लेट में सर्व करें। ऊपर से थोड़ा धनिया पत्ता का गार्निशिंग कर दें। ये काफ़ी स्वादिष्ट लगती है, तो आप इसे ज़रूर बनाएं। अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइएगा आपको राजमा की रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो अच्छी comment या बुरी लगी हो तो बुरी comment भी दे सकते हैं, जिससे मैं आगे अपनी वीडियो में सुधार ला सकूं।
आशा करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी होगी। तब तक आप सब खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय भारत, जय हिंद, थैंक यू। और अगर आपने पहले से ही चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, इसके लिए आपको तहे दिल से थैंक यू। और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा।